चलिए आगे बढ़ते हैं जानकारी देदे की प्रदेश में आयकर विभा को इस सुवित वर्ष में करीब 22,362 करोड रुपे का राज़ास्व इकठा करने का लक्षा मिला है जो पिछली बार इकठे किये गए राज़ास्व के मुकाबले 20 प्रतिश जादा है मन्दे के इस दोर में आयकर विभा के सामने नई लक्षे को प्राप्त करना चुनाती भरा है ये रिपोर्ट भी देखिएगा केंद्रिय प्रत्यक्ष करवोड ने प्रदेश के आयकर विभा को राज़ास्व इकठा करने का नया लक्ष दिया है जो पिछले वर्ष के मुकाबले 19.62 प्रतिशत ज्यादा है गत वर्ष आयकर विभाग में हुई 18,692 दश्मिलव 8.00 करोड रुपए की वसूली को आधार बना कर इस बार 22,362 दश्मिलव 6.00 करोड रुपए का लक्ष दिया गया है प्रदेश के मुक्ष आयकर आयक्तों के राजस्व लक्ष की बात करें तो PCCIT जैपूर को खरीब 3778 करोड रुपए CCIT उदैपूर को 6725 करोड रुपए CCIT जोदपूर को 1037, CIT TDS 9843 करोड रुपए DGIT Investigation को 837 करोड और CIT International Tax को 149.56 करोड रुपए का राजस्व लक्ष मिला है अब आपको बताते हैं 31 मार्च 2018 को राजस्थान में आयकर वसूली का लेखा जोखा प्रदेश में गतवर्ष 18692.89 करोड रुपए की वसूली हुई वसूली में प्रदेश में महानेदेशक आयकर अन्वेशन खरीब 44 फीसदी बढ़ोत्री के साथ सबसे अबबल रहा उधर जोदपुर मुख्या आयकर आयकर आयुक्त कार्याले में खरीब 27 फीसदी की बढ़ोत्री रही जबकि जेपुर कार्याले में बढ़ोत्री का स्तर महज खरीब 6 फीसदी ही रहा वहीं महाने देशक अंतराश्ट्रे कराधान को खरीब 2 फीसदी की बढ़ोत्री मिली। उधर उदैपुर का मुख्य आयकर आयुक्त कार्याले आयकर वसूली में 21.4 शुन्य प्रतिशत कमी के चलते फिसदी रहा। विभागी आकणों के मुदाबिक 31 मार्च 2018 को समाप्त वित्तिय वर्ष में आयकर राजस्व वसूली की आहलत अच्छी नहीं थी। आयकर वसूली की राशी खरीब 18,693 करोड रुपे की स्थर पर थी। जो मुल रूप से 53,187 करोड रुपे से तो करीब 2.75 पर थी। अधिक रही लेकिन संशोधित बजट 19,789 करोड की तुलना में खरीब 5.6 पर थी। अब सरकार ने साल 22,362 का राजस पर एकत्रित करने का लक्ष दिया है जिसे हासिल करना नामुम्किन तो नहीं लेकिन कठिन जरूर है। आखिर इस साल कैसे बड़े हुए लक्षों को प्राप्त कर पाता है। विमल कोठारी, First India News, जैपूर